Hello friends, welcome to CIZ Plus. मैं Akshaye Raj Aggarwal आज डिस्कस करने जा रहा हूं पांच पॉइंट्स जो कि HPSC MAINS में बहुत ज्यादा फ्रूटफुल होंगे, आपको Extra Marks दिलाएंगे। तो बाकी स्टूडेंट्स से ज्यादा मार्क्स कैसे लेने हैं, ये पांच पॉइंट्स आपके लिए बहुत ज्यादा कीमती हैं। इनको जरूर पूरी वीडियो में अच्छे से सुनें और अपने दिमाग में रखें। तो अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हैं जिसने कि प्रीलिम्स क्लियर कर लिया है, प्रीलिम्स क्वालिफाई कर लिया है, 85 पोस्ट की जो वैकेंसी निकली हुई है, जो रिक्रूटमेंट चल रही है डेवलपमेंट एंड पंचायत डिपार्टमेंट में, अगर आप 5 नवंबर को एग्जाम की प्रिपरेशन पूरी कर रहे हैं तो ये पांच पॉइंट्स काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो उम्मीद करता हूं आपने हमारा Whatsapp Group ज्वाइन कर लिया और Telegram Channel भी आप सब्सक्राइब कर चुके हैं, और यूट्यूब चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम व्यूअर हैं तो सब्सक्राइब कर दें, और अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर, करना। इसके अलावा मैं बता दूं CIZ Plus dot com पर मेंस की मॉक टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, जिसका हमें बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है, बहुत अच्छा फीडबैक मिल रहा है हमें स्टूडेंट से। उसके लिए प्रोमो कोड आपको MAINS10 अप्लाई करना है। इस टेस्ट सीरीज में टोटल 10 टेस्ट हैं, जिसमें 8 टेस्ट हैं सेक्शन वाइज और 2 हैं फुल लेंथ मॉक टेस्ट। तो ये आपको बहुत अच्छी प्रिपरेशन करवा देगा। इसके अलावा एक मैं मास्टर क्लास दोबारा से कंडक्ट करने जा रहा हूं। मास्टर क्लास कंडक्ट की जाएगी कल, यानी कि संडे 15 अक्टूबर को सुबह 11 बजे। इस बार 11 बजे कंडक्ट की जाएगी। और अब आप जानते हैं कि मास्टर क्लास का लिंक दोबारा नहीं मिलता है, तो अगर आपको ये अटेंड करनी है तो आपको 11 बजे ठीक रहना होगा, CIZ Plus dot com के पोर्टल पर आना होगा, या फिर आप CIZ Plus के एंड्रॉयड ऐप भी इंस्टॉल कर सकते हैं, वहां पर अपने आप को रजिस्टर कर लें, ठीक है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट मास्टर क्लास होने जा रही है कल की। ओके, तो बात करते हैं पांच ऐसे पॉइंट्स की। तो सबसे पहला पॉइंट जो कि स्टूडेंट्स मेरे से बार बार पूछ रहे हैं वो है इज कैलकुलेटर अलाउड और नॉट। तो देखिए, कैलकुलेटर मेंस एक ऐसा एग्जामिनेशन है जिसमें न्यूमेरिकल पोर्शन बहुत रहेगा, इसीलिए इसका आंसर है यस डेफिनेटली। ये हमने अब कंफर्म्ड सोर्सेज से कंफर्म्ड न्यूज है कि HPSC का जो मेंस एग्जाम है जो 5 नवंबर को होगा उसमें साइंटिफिक कैलकुलेटर अलाउड रहेगा। बट मैं बार बार ये बोल रहा हूं, प्रोग्रामिंग मत कर लेना गलती से भी, क्योंकि अगर आपने प्रोग्रामिंग कर ली तो आप अनफेयर मींस केस में फंस जाएंगे। तो कुछ स्टूडेंट्स क्या गलती करते हैं कि वो सोचते हैं कि बड़े बड़े फॉर्मूले मैं प्रोग्राम कर लेता हूं, क्योंकि आजकल ऐसे कैलकुलेटर्स भी आ रहे हैं जिसमें प्रोग्रामिंग बहुत इजीली हो जाती है। तो प्रोग्राम नहीं करना है, बट आप साइंटिफिक कैलकुलेटर लेकर जाएंगे ही जाएंगे, क्योंकि बिना इसके आप क्वेश्चन, कोई भी क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे, किसी भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो कैलकुलेटर लेकर जाना है। तो ये हो गया पहला पॉइंट। ऐसा ना हो कि आप कैलकुलेटर के बिना चले जाएं तो आप बहुत बड़ी गलती कर देंगे। दूसरे पॉइंट की बात करता हूं, देखिए, दूसरा पॉइंट है revise MCQ stage one exam thoroughly. तो अब मैं ये क्यों कह रहा हूं, एमसीक्यू का जो स्टेज वन एग्जाम हुआ था 27 अगस्त को, ये सारे क्वेश्चंस आपको क्लियरली आने चाहिए। क्यों आने चाहिए? क्योंकि one conventional question will be similar. तो जितने भी कन्वेंशनल क्वेश्चंस रहने वाले हैं आपके एग्जाम में, उसमें एक क्वेश्चन तो एटलीस्ट ऐसा होगा जो कि एमसीक्यूज जो पूछे गए हैं उन वो same concept almost similar question पूछेंगे। बट ऑब्वियसली आपको एमसीक्यू की तरह सीधा आंसर नहीं लिखना, आपको step by step detailed procedure, detailed solution लिखना है, ये तो ऑब्वियस बात है। बट आपको इस टाइम पर क्या करना है कि कम से कम जो 27 अगस्त को एग्जाम हुआ था वो डिटेल्ड आपको अच्छे से सारे क्वेश्चंस आ जाने चाहिए। तो मैं समझता हूं क्योंकि आपने प्रीलिम्स ऑलरेडी क्वालिफाई कर लिया है तो आपके मैक्सिमम क्वेश्चंस तो सही हैं, तो अब आपको बाकी क्वेश्चंस भी अच्छे से कर लेने हैं, उनको समझना है कि कैसे सॉल्व करना है, क्योंकि एक क्वेश्चन तो कम से कम आएगा ही आएगा कन्वेंशनल क्वेश्चन में। तो ये मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो मैंने आपको बताया है, ठीक है। ये हो गया दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट बात करता हूं, remember ideal values which may not be given in your question. तो हो सकता है कि आपको क्वेश्चन पेपर में कुछ ऐसी वैल्यूज ना दी जाएं, तो वो आपको आइडियल वैल्यूज याद रखनी है, जैसे कि स्मॉल एफ, ये होता है कोफिशिएंट ऑफ लेटरल फ्रिक्शन, ये पता होना चाहिए 0.15। डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन जो सैचुरेशन डीओ कंटेंट होता है ये 9.2 मिलीग्राम पर लीटर होता है, ये आपको पता होना चाहिए 9.2 होता है। और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी सबको पता है 9.81 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होना चाहिए। तो इस तरह की ऐसी कुछ आइडियल वैल्यूज हैं जो कि आपको बहुत क्लियरली याद रहनी चाहिए, आपको बिना इसके आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे क्वेश्चन पेपर को। तो हो सकता है कि कई बार कुछ क्वेश्चन पेपर में ये वैल्यूज नहीं दी जाती हैं, कन्वेंशनल क्वेश्चन में कई बार नहीं भी देता एग्जामिनर, तो आपको खुद एज्यूम करनी है, खुद आपको याद रहने चाहिए ऐसे कांस्टेंट की वैल्यूज। फोर्थ पॉइंट है डोंट इग्नोर थ्योरी, बहुत इंपॉर्टेंट बात। अब देखिए, हम सब जानते हैं कि जो टोटल HPSC MAINS एग्जामिनेशन रहेगा वो 150 मार्क्स का होगा। अब ये 150 मार्क्स में से न्यूमेरिकल कितने रहेंगे और थ्योरी कितनी रहेगी? तो न्यूमेरिकल नो डाउट ज्यादा होंगे, बट जो थ्योरेटिकल कंटेंट है वो भी कम नहीं होगा। वो कितना होगा वो मैं आपको देखो ये स्क्रीन पर दिखा रहा हूं कि out of 150 marks theoretical questions weightage will be around 30। So 150 marks में से 30 मार्क्स की जो वेटेज है वो दी जाएगी थ्योरी को, अराउंड 30, तो 30 से 35 भी हो सकता है। तो ये 30 मार्क्स काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि कई बार स्टूडेंट्स, कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी होते हैं जो न्यूमेरिकल्स में तो कंफर्टेबल होते हैं बट थ्योरी में वो बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं होते, मतलब उनको पता ही नहीं होता लिखना कैसे है, उनको आंसर फ्रेम करने की हैबिट बिल्कुल निकल चुकी होती है, भूल चुके होते हैं। तो थ्योरेटिकल आंसर्स को फ्रेम कैसे करना है ये आपको आना चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया फोर्थ पॉइंट। अब ये कैसे प्रैक्टिस करनी है, तो ऑब्वियसली ये तो प्रैक्टिस से ही आएगा, आपको ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, जितने आप अटेम्प्ट करेंगे, जितने लिखने की प्रैक्टिस होगी, उतने ही आप ये 30 मार्क्स को छोड़ के मत जाना, डू नॉट इग्नोर थ्योरी. ये हो गया फोर्थ पॉइंट।
और लास्ट पॉइंट जो कि मैं बात कर रहा हूं वो है read question statement very carefully. तो कई बार क्या होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो इंटेलिजेंट होते हैं वो क्वेश्चन स्टेटमेंट को ही मिस कर देते हैं, मतलब अच्छे से नहीं पढ़ते, वो जल्दबाजी में होते हैं हमेशा, वो स्टेटमेंट को ही ओवरलुक कर देते हैं। तो be serious and careful with the questions that you don't need to answer. ऐसे भी कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो कि अब आपको पहले से ही पता लग जाएगा कि यार ये क्वेश्चन मुझे आता ही नहीं है, क्योंकि मैंने बताया कि जो एग्जामिनेशन है ना वो डेफिनेटली लेंदी होगा। जो 5th November का एग्जाम है वो लेंदी होगा ही होगा। तो एक क्वेश्चन अगर आपको लग रहा है कि यार ये बहुत लेंदी है और इसमें मुझे पता भी नहीं है कि 100% श्योर नहीं है कि मैं सॉल्व कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा, तो उस पर बहुत ज़्यादा टाइम मत लगाएं, उसको सॉल्व कर करके और अननेसेसरीली उस पर टाइम मत वेस्ट करें, क्योंकि ऐसा ना हो कोई ऐसे क्वेश्चंस भी रह जाएं जो कि आपको बहुत अच्छी तरह आते थे बट आप उसको अटेम्प्ट नहीं कर पाए क्योंकि टाइम ही नहीं बचा और आपने फ्यूटाइल एक्सरसाइज कर ली एक ऐसे क्वेश्चन में जो कि आपसे सॉल्व भी नहीं हो पाया और उसमें आपने आधा घंटा वेस्ट कर दिया। So you have to be very careful कि आपको कौन सा क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, कौन सा क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करना। तो ये सब वो पॉइंट्स थे, ये ऐसे 5 पॉइंट्स हैं जो कि आपको Extra Marks देंगे। मैं बता देता हूं आपको, इसके प्रैक्टिस करने के लिए हम जो टेस्ट सीरीज लाए हैं उसमें टोटल 10 टेस्ट हैं। तो टेस्ट 1 है, देखिए इसके हम कंप्लीट डिस्क्रिप्टिव सॉल्यूशंस भी दे रहे हैं, तो ये आपको online form में भी मिल जाएगी और पोस्टल फॉर्म में भी मिल जाएगी। online form में आप ऑनलाइन हमारी ऐप पर या वेबसाइट पर इस आ, सभी टेस्ट को और उनके सॉल्यूशंस को डिटेल्ड पढ़ सकते हैं, बट उनको डाउनलोड नहीं कर पाएंगे, इसलिए आप उनका प्रिंट आउट नहीं ले पाएंगे। बट इसीलिए हम पोस्टल स्टडी भी दे रहे हैं, पोस्टल टेस्ट सीरीज भी दे रहे हैं। विद इन 3 डेज हम आपके घर पर ये टेस्ट सीरीज को कोरियर करवा देंगे। तो टेस्ट 1 है सॉम, स्ट्रक्चर एनालिसिस और बिल्डिंग मटेरियल्स का। टेस्ट 2 है सॉइल मैकेनिक्स, फ्लूइड मैकेनिक्स और सर्वेइंग का। टेस्ट 3 है आरसीसी, स्टील और कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट का। टेस्ट 4 है hydrology, irrigation, environment and transportation का। अब यही 4 सेक्शंस दोबारा से मैंने आपको टेस्ट दोबारा दे दिए हैं। तो टेस्ट 5 है वही टेस्ट 1 वाला सेक्शन, सॉम, स्ट्रक्चर एनालिसिस और बिल्डिंग मटेरियल। टेस्ट 6 है solid, soil mechanics, fluid mechanics और सर्वेइंग। टेस्ट 7 फिर से आरसीसी, स्टील और कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट। टेस्ट 8 है हाइड्रोलॉजी, इरिगेशन, एनवायरनमेंट और ट्रांसपोर्टेशन। और उसके बाद 2 टेस्ट हैं फुल लेंथ मॉक टेस्ट। ये देखिए उनके कंप्लीट सॉल्यूशंस भी हम आपको दे रहे हैं। टेस्ट 9 और टेस्ट 10 जो हैं ये complete full length mock test हैं जो कि आपको मिलेंगे। तो ये आपको कहां पर जाना है, आपको C I Z plus dot com पर जाना है और CIZ Plus की एंड्रॉयड ऐप इंस्टॉल करनी है, जहां पर आपको ये मेंस मॉक टेस्ट सीरीज मिल जाएगी और प्रोमो कोड आप MAINS10 यूज करना मत भूलें। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, हम एक सेकंड, हम नेक्स्ट मास्टर क्लास कंडक्ट करने जा रहे हैं कल, यानी कि संडे 15 अक्टूबर को सुबह 11 बजे। तो आपको C I Z plus dot com पर जाना है, वहां पर आपको ये कोर्स मिलेगा। Please enroll yourself and do not miss master class this time, क्योंकि इसमें मैं सब कुछ वो डिस्कस करने जा रहा हूं जो कि स्टूडेंट्स के मन में बहुत सारे डाउट्स रहते हैं, क्वेरीज रहती हैं, वो सब मैं डिस्कस करने जा रहा हूं। So thank you very much, मिलते हैं हम जल्दी फिर से इस चैनल पर। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। So thank you.